श्री राधे श्याम। एक भाई के द्वारा श्री सद्गुरुदेव शताब्दी महोत्सव को लेकर एक भ्रम फैलाया जा रहा है कि इस वर्ष सद्गुरुदेव शताब्दी महोत्सव नहीं है और अगले वर्ष है। तो इस वर्ष जो श्री गौर कृपा धाम के द्वारा, वैष्णवों के द्वारा श्री सद्गुरुदेव भगवान का शताब्दी महोत्सव मनाया जा रहा है, संत महंत उसको मान्यता न प्रदान करें, हम लोग अगले वर्ष मनाएंगे तो उसमें सब सम्मिलित हों। तो ऐसा भ्रम एक महानुभाव के द्वारा फैलाया गया। तो अनेक साधुजन का, संतजन का फ़ोन भी आश्रम पर आया और अनेक वैष्णवों की जिज्ञासा भी इस चीज़ को लेकर के हुई कि इसका निराकरण करना चाहिए, क्योंकि सबको अलग-अलग उत्तर देना संभव नहीं है। तो इस वीडियो संदेश के द्वारा इस भ्रम का निवारण करने का प्रयास कर रहे हैं। शताब्दी महोत्सव का निर्धारण जन्म संवत के आधार पर होता है और जन्म संवत का प्रमाण होना आवश्यक है। तो संत सद्गुरुदेव भगवान की जन्म संवत कब है, जन्म तिथि कब है, इसका सबसे बड़ा प्रमाण पूज्य सद्गुरुदेव भगवान के प्रकट काल में आज से लगभग 25 वर्ष पूर्व, माने सद्गुरुदेव भगवान जब धराधाम पर विराज रहे आप सुखपूर्वक, उस काल में ही पूज्य सद्गुरुदेव भगवान के वरिष्ठ परम प्रिय शिष्य श्री राम सिंह जी, जिनको कि सहिचरी शरण कह के भी संबोधित किया गया है, और भाई जी सब गुरु भ्रातागण उनको बोलते, तो उन आदरणीय श्री राम सिंह जी के द्वारा पूज्य बाबा महाराज के प्रगट काल में उनकी सम्मति से और पूज्य बाबा महाराज के पूर्वाश्रम के जनों की सम्मति से साक्ष्यों के साथ में पूज्य सद्गुरुदेव भगवान के प्रगट काल में ही उनके चरित्र का लेखन पद्य में किया गया।
माने आज से 25 वर्ष से भी अधिक पूर्व की बात है ये। और उस ग्रंथ पर जो शुभाशीष प्रदान किया वह परम पूज्य श्री भट्ट जी महाराज ने शुभाशीष प्रदान किया हुआ है उस ग्रंथ पर। अभी उस ग्रंथ का हम आप सबको दर्शन भी कराते हैं, प्रमाण भी देते हैं। जिन पूज्यपाद भट्ट जी ने संपूर्ण जीवन पूज्य बाबा महाराज को श्रीमद् भागवत जी श्रवण कराए और तो उनके द्वारा उस ग्रंथ पर शुभाशीष भी प्रदान किया गया। वो पहला ही ग्रंथ श्री सदगुरुदेव भगवान के प्रगट काल में ही जीवन वृत्त को लेकर के पद्य में लिखा गया। उस ग्रंथ का आप सबको हम दर्शन भी कराते हैं और साथ साथ उस ग्रंथ में वर्णित जन्म तिथि और जन्म संवत का प्रमाण भी प्रदान करते हैं। यह ग्रंथ आज से लगभग 25 वर्ष पूर्व पूज्य सदगुरुदेव भगवान के प्रगट काल में ही लिखा गया है। इस ग्रंथ का नाम है श्रीमद् गुरुदेव लीला चरित काव्यम। इसके लिखने वाले पूज्य बाबा महाराज के मंत्र शिष्य, उनके परम कृपा पात्र श्री राम सिंह जी सहचरी शरण भाई जी हैं। और इस ग्रंथ के पीछे भी ये चित्र अंकित है, पीछे प्राप्ति स्थान भी लिखा है। अब इस ग्रंथ को प्रारंभ से प्रारंभ कर रहे हैं। ये इसका मुख पृष्ठ है, फिर भीतर ये गुरुदेव भगवान का दिव्य चित्र अंकित है, फिर इसके बाद ये भीतर का है। और इस ग्रंथ के ये प्रारंभ में ही पूज्य भट्ट जी का सन 2000 में, माने आज से 23 वर्ष पहले तो शुभाशीष ग्रंथ के लिए दिया गया है। पूज्य भट्ट जी का लेख भी इसमें विराजमान है। यहाँ पर भी लेख के शुभाशीष जो दिया गया है उसकी भी तारीख लिखी है। अब यहाँ से ये जो पुराना ग्रंथ है प्रारंभ हो रहा है। शुरू में मंगलाचरण है, फिर यहाँ से पद्य में चरित्र कहा गया है और पृष्ठ संख्या 11 पर पुरानी प्रति जिनके पास होगी, प्राय जो भी पुराने भक्त हैं पूज्य बाबा महाराज के, प्राय उन सबके पास ये ग्रंथ होगा। तो इस पुराने ग्रंथ के 11 संख्या पृष्ठ संख्या पर वर्णन है, आप देखिएगा। पहले जन्म स्थान को प्रणाम कर रहे हैं, जयति जयति उत्कल थली प्रभु जगन्नाथ श्री धाम।
तही पूर्वोत्तर दिशि रयो पांडुकुली शुचि ग्राम। फिर माता पिता का नाम श्री भिखारी मिश्र दंपति प्रवर निवसत तह मति धीर, ताके घर उद्भव भयो शिशु सुंदर सुअंग शरीर। अब जन्म संवत आप देखिएगा, सोरठा लिख रहे हैं श्री राम सिंह जी, वर्ष अस्सी शुभ लग्न, विक्रम संवत उन्नीस सौ, भय अशुभ सब भग्न, जन्म भयो शिशु को सुभग। फिर दोहा लिख रहे हैं, मार्ग शीर्ष सित पक्ष तिथि चातुर्थी शुभवार, ग्रह नक्षत्र श्रेष्ठ सुभग सर्व सानुकूल्य सुखसार। तो आप संवत पढ़िए क्या लिखा है, वर्ष अस्सी शुभ लग्न विक्रम संवत उन्नीस सौ, इसका अर्थ हुआ संवत उन्नीस सौ अस्सी। और फिर तिथि भी नीचे लिख रहे हैं, मार्ग शीर्ष सित पक्ष तिथि चातुर्थी शुभवार, इसका अर्थ हुआ मार्ग शीर्ष मास माने अघन का महीना, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रम संवत उन्नीस सौ अस्सी। सब विद्वान जन संत जन इसको देख सकते हैं। एक बार फिर पढ़ देते हैं, वर्ष अस्सी शुभ लग्न विक्रम संवत उन्नीस सौ माने उन्नीस सौ अस्सी विक्रम संवत के मार्ग शीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को जगन्नाथपुरी के निकट पांडुकुली ग्राम में श्रीमान भिखारी मिश्र जी के घर पर पूज्य सद्गुरुदेव भगवान प्रकट हुए। तो उन्नीस सौ अस्सी संवत में अघन शुक्ल चतुर्थी को गुरुदेव भगवान प्रकट हुए हैं। तो अब हमारे सब आदरणीय संत महंत जन और जो प्रिय वैष्णव भाई बंधु हैं, वे सब बताएं कि अब कौन सी संवत चल रही है। अब संवत चल रही है दो हज़ार अस्सी। किसी भी पंडित विद्वान से पूछा जा सकता है अगर संवत का ज्ञान न हो तो। हिंदी कैलेंडर को देखेंगे तो उसमें लिखा हुआ है संवत दो हज़ार अस्सी। तो दो हज़ार अस्सी संवत अब चल रही है। अब पूज्य सद्गुरुदेव भगवान प्रकट हुए हैं उन्नीस सौ अस्सी संवत को, मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को। तो फिर बताइए इस वर्ष शताब्दी महोत्सव है या नहीं है? हम लोगों के सारे जो उत्सव हैं वह तो विक्रम संवत और हिंदी मास के अनुसार होते हैं, अंग्रेजी तिथियों के अनुसार थोड़ी होते हैं। तो उन्नीस सौ अस्सी संवत में जब सदगुरुदेव भगवान प्रकट हुए हैं अघन मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को, तो इस बार 2080 संवत की अघन मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को 100 वर्ष पूर्ण नहीं हुए क्या? इस ग्रंथ का आपने दर्शन किया और अभी 2-3 वर्ष पहले भी एक नया ग्रंथ प्रकाशित हुआ है। परम आदरणीय श्री संदीप सिंघवी जी के द्वारा यह ग्रंथ प्रकाशित हुआ है। ये इस ग्रंथ के प्राप्ति स्थान है। वृंदावन का प्रसिद्ध ग्रंथालय खंडेलवाल, वहाँ पर भी यह ग्रंथ उपलब्ध है। तो ये ग्रंथ 2-3 वर्ष पहले ही प्रकाशित हुआ है। ये इसका मुख पृष्ठ है ग्रंथ का। सदगुरुदेव भगवान का दर्शन हो रहा है इस ग्रंथ में, नाम अंकित है। अब इस ग्रंथ में भी आप देखिएगा, इस ग्रंथ में भी जो मूल लिया गया है काव्य माने पद्य, वो पूज्य श्री राम सिंह जी के ही हैं और इसमें अनुवादक श्री मनमोहन शर्मा जी हैं और इसका प्रकाशन आदरणीय भाई साहब श्री संदीप सिंघवी जी नई दिल्ली उनके द्वारा किया गया है। अब इस ग्रंथ में भी आप प्रमाण देखिएगा। इस ग्रंथ के प्रारंभ में ब्रज वृंदावन के मूर्धन्य महापुरुषों के आ, लेख भी अंकित हैं, जिसमें परम पूज्य भट्ट जी, परम पूज्य मलुक पीठाधीश्वर जी, परम पूज्य श्री ध्रुव गोस्वामी जी, श्री सनातन किशोर गोस्वामी जी और सब संत आचार्य जनों का, राधा रमन जी के गोस्वामी गण और श्री ब्रज बिहारी दास भक्तमाली जी, श्री चैतन्य दास जी आदि आदि गोस्वामी गण, महंत, संत महापुरुषों के सबके इसमें शुभाशीष भी इस ग्रंथ में वर्णित है। इस ग्रंथ की अब बात कर रहे हैं। इस ग्रंथ का नाम है श्रीमद् गुरुदेव लीला चरित। इसमें सब संतों के हस्ताक्षर और सब संतों के कृपा आशीर्वाद भी अंकित हैं। अब इस ग्रंथ में भी आप देखिएगा, इस ग्रंथ में भीतर गुरुदेव भगवान की छवि अंकित है और फिर यहाँ पृष्ठ संख्या इक्यावन से पूज्य बाबा महाराज का चरित्र प्रारंभ हो रहा है। इसमें पद्य भी दिए गए हैं और अर्थ भी दिया गया है। तो ये नया ग्रंथ जो अभी दो तीन वर्ष पहले संदीप जी के द्वारा प्रकाशित किया गया, इसमें पृष्ठ संख्या बावन को आप देखिएगा। तो इस पृष्ठ संख्या बावन पर सोरठा भी लिखा है। पहले तो स्थान का ही वर्णन है, पूज्य गुरुदेव भगवान के पिताजी श्री भिखारी मिश्र जी, माताजी कोकिला देवी जी, जगन्नाथपुरी क्षेत्र में पांडुकुली ग्राम में। अब सोरठा पढ़िएगा, देखिए वही वर्ष अस्सी शुभ लग्न विक्रम संवत उन्नीस सौ, भय अशुभ सब भग्न जन्म भयो शिशु को सुभग, मार्ग शीर्ष सित पक्ष तिथि चातुर्थी शुभवार, ग्रह नक्षत्र श्रेष्ठ सुभग सर्व सानुकूल्य सुख सार।
अर्थ क्या हुआ? वर्ष 80 शुभ लग्न विक्रम संवत 1900, माने विक्रम संवत 1980 मार्ग शीर्ष मास, जिसको अघन मास भी कहा जाता है, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को सदगुरुदेव भगवान ने अवतार धारण किया है। तो अब कौन सी संवत चल रही है? अब संवत चल रही है, सब जानते ही हैं, 2080 संवत चल रही है। तो 1980 संवत में जब मार्ग शीर्ष शुक्ल चतुर्थी को गुरुदेव भगवान अवतार लिए, तो 2080 संवत अघन शुक्ल चतुर्थी सदगुरुदेव भगवान का शताब्दी महोत्सव नहीं होगा क्या? तो कितने और ऐसे प्राचीन प्रमाण और साक्ष्य हैं जिनमें स्पष्ट रूप से उन्नीस सौ अस्सी संवत वर्णन है और इस वर्ष 2080 संवत है, तो शताब्दी वर्ष तो है ही। फिर उन भाई के द्वारा ये कहना और इस बात का फैलाना, इस भ्रम को कि इस वर्ष उत्सव को मान्य न माना जाए, हम लोग अगले वर्ष मनाएंगे, वो तो आपकी रुचि है। आप अगले वर्ष उत्सव मनाएं, आप दो वर्ष बाद मनाएं, आप पाँच वर्ष बाद मनाएं, आपकी जब इच्छा हो आप तब मनाएं। और हम तो प्रभु को ये प्रार्थना करते हैं कि एक बरस, दो बरस क्या, दस बरस तक सदगुरुदेव भगवान का शताब्दी महोत्सव मनता रहे। यदि यहाँ गौर कृपा धाम के वैष्णव जनों के द्वारा सौ दिन नाम किया गया, आप डेढ़ सौ दिन नाम करिए, हमको भी आज्ञा करिए, हम भी आकर नाम करेंगे। एक दो वर्ष क्यों, दस बीस वर्ष शताब्दी महोत्सव मनता रहे तो प्रसन्नता की बात है। लेकिन अपने किसी व्यक्तिगत राग द्वेष के कारण सदगुरुदेव भगवान की एकदम स्पष्ट सटीक जन्म तिथि को ही विवादास्पद बना देना ये किसी भी प्रकार उचित नहीं है। ये तो एकदम स्पष्ट है, संवत 1980 है, स्पष्ट है। संवत 1980 में अघन मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को श्री सदगुरुदेव भगवान का प्राकट्य हुआ है। और इस बार अंग्रेजी तिथि के अनुसार वो जो तारीख है वो 16 दिसंबर 2023 की बैठ रही है। तो उसके पहले यहाँ श्री गौर कृपा धाम के वैष्णव जनों के द्वारा 100 दिन अलग-अलग स्थानों पर नाम किया गया और अब 11 दिन का उत्सव चल रहा है, जिसमें आ, परम पूज्य श्री भट्ट जी महाराज, जिन्होंने प्रगट काल में भी संत सद्गुरुदेव भगवान को श्रीमद् भागवत जी श्रवण कराई अपने संपूर्ण जीवन, तो इस बार उत्सव का यही रूप रखा गया कि जिसमें सदगुरुदेव भगवान की प्रसन्नता हो वही काम किए जाएं। तो समझ में यही आया कि दो ही चीज़ प्रसन्नता विधान कर सकती हैं, एक तो हरि नाम और एक हरि कथा। तो सब ने मिलकर के सौ दिन तक नाम किया, वो नाम अभी भी चल रहा है। और पूज्य भट्ट जी महाराज की आ, कथा की व्यवस्था की गई, उसमें मुख्य यजमान सदगुरुदेव भगवान ही है कि वही कथा सुन रहे हैं, हम लोग भी पीछे बैठ करके प्रयास कर रहे हैं श्रवण करने का। तो जन्म शताब्दी उत्सव है, तिथि के अनुसार भी, गणित के अनुसार भी, फिर भी एक भ्रम फैलाना, तो व्यक्ति का विरोध तो किया जा सकता है, लेकिन व्यक्ति विरोध करते करते जन्म तिथि का ही, सदगुरुदेव की जन्म तिथि और उत्सव का विरोध करना या कोई भ्रम वाली बात फैलाना, ये किसी भी प्रकार से उचित नहीं है। आप इस बार उत्सव मनाएं, आप आगे मनाएं, खूब सब लोग मनाएं, खूब प्रसन्नता है, लेकिन तथ्यों को बदलना, तथ्यों से छेड़छाड़ करना ये उचित नहीं है। जहाँ जहाँ चरित्र प्रकाशित है वहीं वहीं विक्रम संवत 1980 का वर्णन है। अब आप 1981 क्यों मान रहे हैं? क्या आप आ, ये ये हो सकता है कि आप भूल गए हों, जब यहाँ उत्सव प्रारंभ हुआ सौ दिन का, शायद तब तक आपको याद न आया हो। कई बार विस्मृति हो जाती है कि इस बार जन्म संवत है, तो जब याद आ गया तब उत्सव को प्रारंभ किया जा सकता है, लेकिन जन्म तिथि को थोड़ो झुटलाया जा सकता है, तथ्य से छेड़छाड़ थोड़ो हो सकती है। तो विक्रम संवत 1980 ग्रंथ, सबसे बड़ी बात कि पूज्य सदगुरुदेव भगवान के प्रगट काल में, जिस समय पूर्ण स्वस्थ अवस्था में आप विराज रहे प्रसन्नता पूर्वक, उन्हीं की सन्मति से और पूज्य सदगुरुदेव भगवान के जो पूर्वाश्रम के शरीर संबंध के जन थे उनकी सम्मति से उन्होंने जो साक्ष्य दिए, क्योंकि जन्म तिथि और जन्म संवत तो कुल ग्राम के लोग ही बता सकते थे। पूज्य बाबा महाराज ने भी इस बात को सम्मति प्रदान की कि हाँ वर्ष 1900 माने विक्रम संवत 1980 ही है। तो अब इतने वर्ष बाद उस जन्म तिथि में छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। ठाकुर जी कृष्ण जन्माष्टमी को प्रकट हुए हैं तो उसको हम नवमी थोड़ो बना देंगे, श्री रामचंद्र जी नवमी को प्रकट हुए हैं तो उसको दशमी थोड़ो बना देंगे। तो जो तिथि है वो है। हाँ, उत्सव सब लोग स्वतंत्र हैं, इस बार सौवां उत्सव है तो अगली बार एक सौ एकवां होगा, फिर एक सौ दोवां होगा। एक सौ एकवां मनाए, एक सौ दोवां मनाए। हम तो प्रार्थना करते हैं महाप्रभु जी को कि दस बरस तक शताब्दी महोत्सव मनता रहे, घर घर में नाम हो, घर घर में गुरुदेव भगवान के यश का प्रकाश हो। तो किसी व्यक्तिगत राग द्वेष के कारण ऐसे तिथि को प्रभावित करना या कोई भ्रम फैलाना उचित नहीं है। ऐसी ही हम प्रार्थना करते हैं। तो सब संत जनों के सन्मुख भी साक्ष्य को प्रस्तुत किया और जो भाई भी ऐसी बात कर रहे हैं उनसे भी हाथ जोड़ करके निवेदन है कि संत सद्गुरुदेव भगवान सबके ही होते हैं, वो किसी एक के नहीं होते हैं। और हम लोग तो क्या संत सद्गुरुदेव भगवान का उत्सव मनाएंगे? संत सद्गुरुदेव भगवान का उत्सव तो निताई गौरांग महाप्रभु जी मनाएंगे। संत सद्गुरुदेव भगवान का उत्सव तो श्री गोलोक में नित्य निकुंज में श्यामा श्याम मनाएंगे। हम लोग क्या उत्सव मनाएंगे? हम तो वास्तव में उनको नाम श्रवण कर करा कर, कथा श्रवण करा के अपने को ही कृतकृत्य कर रहे हैं। तो इस प्रकार भ्रम की बातें न करें और सब प्रेम पूर्वक नाम करें और खूब प्रसन्नता पूर्वक गुरुदेव भगवान का उत्सव मनाएं। आप सबको पुनः पुनः श्री सद्गुरुदेव भगवान के शताब्दी महोत्सव की बड़ी बड़ी मंगल बधाई प्रदान करते हैं। सबको प्रणाम करते हैं। जय जय श्री राधे श्याम।